दोस्तों, Study for PCS exam पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं झारखंड जीके प्रोग्राम के अंतर्गत झारखंड के 10 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न को डिस्कस करने जा रहा हूं, जिसका मुख्य उद्देश्य आपको जेपीएससी exam में आने वाले प्रश्नों की प्रकृति एवं कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स से रूबरू करवाना है। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको मिलेगा झारखंड और जेपीएससी से related complete and unique content. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन।
आज के इस सेशन की शुरुआत हम लोग झारखंड जीके पार्ट वन के प्रैक्टिस क्वेश्चन से करेंगे। क्वेश्चन था, झारखंड की साक्षरता दर क्या है? 61.34 percent, 63.36 percent, 66.46 percent, 69.46 percent. दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर 66.46 परसेंट होगा। झारखंड की साक्षरता दर वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार 66.4 प्रतिशत है, जबकि यह 2001 में 54.13 प्रतिशत थी। अब आज के सेशन का पहला सवाल, मुगल काल में बंगाल की राजधानी झारखंड के किस क्षेत्र में हुआ करते थे? Option number one Rajmahal, option B Ranchi, option C Hazaribagh और ऑप्शन डी पलामू। दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर राजमहल होगा। ऑप्शन ए राइट आंसर है। मुगल काल में बंगाल की राजधानी राजमहल में थी, जो वर्तमान में झारखंड राज्य में स्थित है। So the right answer is option A. अगला प्रश्न है, मुगल बादशाह जहांगीर ने कोकरह अभियान छोटा नागपुर के नागवंशी राज्य के विरुद्ध के नेता इब्राहिम खां को कौन सी उपाधि दी? फातजंग, झारखंडी सुल्तान, गाजी, सिकंदर ए सानी। दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर फातजंग होगा। जहांगीर ने इब्राहिम खां को फातजंग की उपाधि प्रदान की थी। So the right answer is option A Fatehjang. तीसरा सवाल है, उरांव जनजाति की युवा गृह को क्या कहा जाता है? धुमकुड़िया, बिटलाहा, पोनटाका, किली। तो इस प्रश्न का सही जवाब धुमकुड़िया होगा। So the right answer is option A.
चौथा सवाल है, पसरी प्रथा एवं पाचा पद्धति का प्रचलन किस जनजाति में देखा जाता है? उरांव, हो, मुंडा और भील। इस प्रश्न का सही उत्तर उरांव जनजाति होगा। पसरी प्रथा एवं पाचा पद्धति का प्रचलन उरांव जनजाति में देखा जाता है। So the right answer is option A. पांचवा प्रश्न है, पोन टका किस जनजाति में वधु मूल्य को कहा जाता है? ऑप्शन है भील, हो, संथाल, मुंडा। दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर संथाल जनजाति होगा। संथाल जनजाति में पोन टका वधु मूल्य को कहा जाता है। छठा सवाल है, मुंडा जनजाति अपनी भाषा को क्या कहते हैं? होरोजगर, मुंडी, संथाल, नागपुरी। इस प्रश्न का सही उत्तर होरोजगर होगा। मुंडा जनजाति की भाषा को होरोजगर कहा जाता है। So the option A is right answer.
सातवां सवाल है, पाहन गांव बनाता है एवं महतो गांव चलाता है, यह परंपरा किस जनजाति में देखी जाती है? उरांव जनजाति, हो जनजाति, मुंडा जनजाति, संथाल जनजाति। इस प्रश्न का सही उत्तर उरांव जनजाति होगा। So option A is right answer.
आठवां प्रश्न है, तेलियागढ़ी झारखंड के किस जिले में स्थित है? साहेबगंज, हजारीबाग, लातेहार, कोडरमा। दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर साहेबगंज होगा। ऑप्शन ए राइट आंसर है। तेलियागढ़ी झारखंड के साहेबगंज जिले में है। यहाँ एक ऐतिहासिक किला स्थित है।
नौवां प्रश्न है, कुषाण सम्राट कनिष्क के सिक्के झारखंड के किस जिले से प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन है लातेहार, कोडरमा, रांची, हजारीबाग। इस प्रश्न का सही उत्तर रांची होगा। कनिष्क के सिक्के रांची जिले से प्राप्त हुए हैं। So right answer is option C. दसवां प्रश्न है, ब्राह्मणी नदी किस जिले से निकलती है? Option A Palamu, option B Latehar, option C Koderma, option D Dumka. दोस्तों, ब्राह्मणी नदी झारखंड के
दुमका जिले के दुधवा पहाड़ी से निकलती है। सो इस क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन डी दुमका होगा। तो आइए अब नोट कीजिए आज का प्रैक्टिस क्वेश्चन। झारखंड का बेतला राष्ट्रीय उद्यान किस वन्य प्राणी के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए है बाघ, ऑप्शन बी शेर, ऑप्शन सी हाथी, ऑप्शन डी घोड़ा। दोस्तों, कमेंट सेक्शन में आज के अभ्यास प्रश्न का सही जवाब देना न भूलें। अगले सेशन में कुछ नए प्रश्नों के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।
दोस्तों, झारखंड से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों को जानने और समझने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।